Hello friends, Dream Flower Coaching Classes में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 22 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें हम बात करेंगे विश्व की प्रमुख नहरें। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर एवं लाल सागर, प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर, अरब सागर एवं हिंद महासागर, भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर। तो सही आंसर है इसका प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनामा नहर व्यापारिक दृष्टि से स्वेज नहर की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण है क्योंकि पनामा नहर लंबाई में छोटी है, पनामा नहर समतल भूमि पर नहीं है, घने आबाद देशों का व्यापार पनामा नहर के द्वारा नहीं होता है, पनामा नहर में जल पास बने हैं। तो सही जवाब है इसका घने आबाद देशों का व्यापार पनामा नहर के द्वारा नहीं होता है। I hope ये दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनामा नहर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह मार्ग पहले एक डेल्टा के रूप में था। संसार का 25% व्यापार इस नहर के द्वारा होता है। यह नहर अटलांटिक महासागर व प्रशांत महासागर को मिलाती है। इस मार्ग की लंबाई चौंसठ दशमलव आठ किलोमीटर है। तो सही जवाब है यह मार्ग पहले एक डेल्टा के रूप में था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? पनामा, कोलोन, गाटून, मिराफ्लोरेस। तो सही जवाब है इसका कोलोन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनामा नहर के दक्षिण सिरे पर स्थित पत्तन है? Panama, Colon, Port Said, Gatun. तो सही जवाब है इसका पनामा। मतलब जैसा उसके नाम से स्पष्ट है, पनामा नहर के नाम पर ही दक्षिण सिरे पर स्थित पत्तन का नाम भी पनामा ही रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर है? पनामा नहर, स्वेज नहर, किल नहर, सू नहर। तो सही जवाब है इसका स्वेज नहर। ये जो स्वेज नहर है इसको जहाज रानी के नाम से जाना जाता है, मतलब ये विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर जोड़ती है भूमध्य सागर को लाल सागर से, भूमध्य सागर को कैस्पियन सागर से, लाल सागर को हिंद महासागर से, भूमध्य सागर को हिंद महासागर से। तो सही जवाब है इसका भूमध्य सागर को लाल सागर से। यह क्वेश्चन आरआरबी 2004, एसएससी 2012 में पूछा गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? Colon, Port Said, Suez, Port Fuad. तो सही आंसर इसका Port Said. Next question, Suez नहर के दक्षिण सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? Suez, Port Said, Ismailia, Port Tewfik. तो सही जवाब है इसका स्वेज। मतलब जो स्वेज नहर है उसके दक्षिण सिरे पर जो पत्तन है उसका नाम भी स्वेज ही रखा गया है। जैसा मैंने बताया था कि पनामा नहर के दक्षिण सिरे पर स्थित पत्तन का नाम पनामा ही है, इसी प्रकार स्वेज नहर के दक्षिण सिरे पर स्थित पत्तन का नाम भी स्वेज ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वेज नहर में झालों का पूर्णतः अभाव क्यों पाया जाता है? झालों के कारण जलयान का प्रवाह प्रवाहित होता है। स्वेज नहर के उपयोग के लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। नहर के दोनों किनारों एवं समुद्र तल के जल स्तर में समानता पाई जाती है। स्वेज नहर विश्व के सभी देशों के जलयानों को आवागमन की सुविधा प्रदान करता है। तो सही जवाब है इसका नहर के दोनों किनारों एवं समुद्र तल के जल स्तर में समानता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? अठारह सौ चौवन ईस्वी, अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी, अठारह सौ छियानवे ईस्वी। तो सही जवाब है इसका अठारह सौ चौवन ईस्वी। मतलब अठारह सौ चौवन ईस्वी को स्वेज नहर का निर्माण प्रारंभ हुआ था। और आपको याद हो तो अठारह सौ चौवन में भारत में पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी मुंबई से थाने के बीच में। I hope यह क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई? अठारह सौ चौवन ईस्वी, अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। तो सही जवाब है इसका अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी। मतलब नहर का निर्माण अठारह सौ चौवन में प्रारंभ हुआ था और ये बनकर अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में तैयार हुई थी। मतलब पंद्रह साल बाद यह नहर बनकर तैयार हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? चौंसठ दशमलव आठ किलोमीटर, एक सौ छः दशमलव पाँच किलोमीटर, एक सौ छप्पन दशमलव चार किलोमीटर, एक सौ अड़सठ किलोमीटर। तो सही जवाब है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। सू नहर निम्नलिखित में किसको जोड़ती है? सुपीरियर को मिशिगन से, सुपीरियर को ह्यूरन से, मिशिगन को ह्यूरन से, ईरी को ह्यूरन से। तो सही जवाब है इसका सुपीरियर को ह्यूरन से। मतलब जो सू नहर है वह सुपीरियर को ह्यूरन से आपस में जोड़ती है। आपको याद हो तो सुपीरियर है ये विश्व की सबसे मीठे पानी की झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किल नहर जोड़ती है मैनचेस्टर को लिवरपूल से, उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से, भूमध्य सागर को लाल सागर से, प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से। तो सही जवाब है इसका उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से। मतलब जो किल नहर है ये उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलाती है? स्वेज, पनामा, किल, सू। तो सही आंसर है इसका किल। यह क्वेश्चन आरआरबी 2005 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रा नहर निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos। तो सही आंसर इसका थाईलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था। टालमी ने, स्ट्रोबा ने, रेटजेल ने, हम्बोल्ट ने। तो सही आंसर इसका हम्बोल्ट ने। हम्बोल्ट ने पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है?
किल नहर जर्मनी में है, यह उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच है। स्वेज नहर मिस्र में है, यह लाल सागर एवं भूमध्य सागर को जोड़ती है। पनामा नहर पनामा में है, यह कैरिबियन सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ती है। सू नहर स्वीडन में है, यह स्टॉकहोम तथा गोटेनबर्ग के बीच है। तो सही आंसर इसका सू नहर स्वीडन में है, यह स्टॉकहोम तथा गोटेनबर्ग के बीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर के खुलते ही निम्नलिखित में से किसके बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया है? London New York, London Paris, London Cape of Good Hope, London Chennai. तो सही आंसर इसका लंदन चेन्नई। यह क्वेश्चन आरआरबी 2003 में पूछा गया था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनामा नहर स्वेज नहर से भिन्न है क्योंकि इसमें लाख जलपास प्रणाली है, इसका मार्ग छोटा है, इसका मार्ग व्यस्त है, इसका मार्ग कम व्यस्त है। तो सही आंसर है इसमें लाख जलपास प्रणाली है। यह क्वेश्चन एसएससी 2014 में पूछा गया था। नेक्स्ट एवं अंतिम क्वेश्चन है, पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी। तो सही आंसर इसका 1914 ईस्वी। यह क्वेश्चन एसएससी 2014 में पूछा गया था। मतलब जो पनामा नहर है उसका निर्माण 1914 में हुआ था, मतलब 1914 को प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था। यह क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखना। मतलब 1914 में प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था और इसी वर्ष पनामा नहर का निर्माण हुआ था। I hope ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।